Hello everyone, myself Dr. Suman. Today's topic is backache part 2. Previous video में Backache पार्ट 1 के बारे में डिस्कस किया था, उसमें causes of backache and stretching exercise. आज हम बात करेंगे कि Backache की वजह से जो stiffness होती है उसको हम कैसे कम करें, उसके लिए कौन-कौन सी एक्सरसाइजेज हैं जो हमें करनी चाहिए। जब Backache स्टार्ट होता है, जो मैंने कॉज बताए थे उनकी वजह से, तो सबसे पहले हमारे मसल्स में स्ट्रेन आता है, back muscles में एंड हमारे back लिगामेंट्स में स्प्रेन आता है। तो यानी कि मसल्स एंड लिगामेंट्स का इन्वॉल्वमेंट होता है, तो धीरे-धीरे टाइट होने लगते हैं और उनमें spasm आ जाती है। उसके बाद क्या होता है कि धीरे-धीरे वो हमारे stiffness होने लगती है हमारे स्पाइन में और हमें डेली रूटीन की जो एक्टिविटीज़ होती है वो करने में भी हमें बहुत डिफ़िकल्टी होने लगती है। तो उसके लिए हमें कौन-कौन सी mobility exercises करनी चाहिए जिससे हमारा स्पाइन का प्रॉपर मूवमेंट हो सके और हमारी डेली एक्टिविटीज़ है वो हम इजीली कर सकें। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन सी एक्सरसाइजेज हैं। सबसे पहले हम क्वाड्रीपोड पोजीशन बनाएंगे इस तरीके से और नीज के बीच में थोड़ा सा गैप रखेंगे और धीरे-धीरे हम नेक को ऊपर लेके जाएंगे और हमारे स्पाइन में एक कर्व बनेगा। ये जो कर्व है वो एक लाइक, अ, कैट की तरह होता है, जैसे कैट में होता है उस तरीके से कर्व बनता है इसमें। और इसी तरीके से हम जब नेक को अंदर लेके जाएंगे तो कैमल की तरह हम्प बनता है स्पाइन का। तो इस तरीके से ये एक्सरसाइज हमें करनी है और ये एक्सरसाइज हमें 10 टू 15 टाइम्स करनी है। चलिए अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज करते हैं। इसमें भी क्वाड्रीपोड पोजीशन बना के इस तरह नीज पे बैठना है लाइक ए चाइल्ड पोज, और फिर धीरे-धीरे हम आगे जाएंगे और हमारी स्पाइन को एक्सटेंड करेंगे और ऊपर की तरफ देखेंगे। इस तरीके से ये एक्सरसाइज हम कर सकते हैं। इसमें भी बहुत अच्छा मूवमेंट होता है स्पाइन का और ये एक्सरसाइज भी हम 10 टू 15 टाइम्स कर सकते हैं। ये हमारी लास्ट एक्सरसाइज है। इसमें भी क्वाड्रीपोड पोजीशन और हमारी अपर बॉडी और हिप्स को सेम डायरेक्शन में हम ट्विस्ट करेंगे और इसमें जो स्पाइन का कर्व है वो अल्फ़ाबेट सी की जैसे बनेगा।
ये दोनों साइड करेंगे, अपोजिट डायरेक्शन में भी सेम ऐसे ही होगा। और ये एक्सरसाइज हम टेन टू फिफ्टीन टाइम्स कर सकते हैं और इसमें भी बहुत ही अच्छा स्पाइन का मूवमेंट होगा।
ये थी mobility exercises. तो ये जो mobility exercises हैं ये जो स्टिफनेस को कम करेंगी। और अगर आपने मेरा वीडियो प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे देखिए, उसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। And thank you everyone. If you like my videos please share and subscribe. Keep watching.